नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आजकल हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम दुनिया भर के महान philosophers, mathematician and scientist की Biography को रिव्यू कर रहे हैं। उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ancient Greek mathematician and philosopher Thales की Biography एंड उनके कंट्रीब्यूशन के बारे में। Thales, जिनको thales of miletus भी कहा जाता है, इनका नाम आप सभी ने सुना होगा। मैं पक्का दावा करता हूं कि आप सभी ने पक्का सुना है, लेकिन हो सकता है आप में से कुछ लोग भूल गए होंगे। लेकिन टेंथ क्लास तक की मैथ्स आप सभी ने पढ़ी है और टेंथ क्लास तक की जो एलिमेंट्री मैथ है उसमें ज्योमेट्री के बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो हैं Thales ने दिए हैं। Thales की थ्योरम आप सभी ने पढ़ी होगी। बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम जो है, जो ट्रायंगल से रिलेटेड है, वो आपने नाइन टेंथ क्लास में पढ़ी होगी। तो ये सब जो थ्योरम्स हैं जो कि लगभग सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में पैदा हुए एक बहुत ही महान मैथमेटिशियन Thales ने दे दी थी, जिसको आज भी हम मॉडर्न मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं। वो कौन थे, उनका क्या कंट्रीब्यूशन था, एज ए मैथमेटिशियन उनके कंट्रीब्यूशन को हम फिर भी थोड़ा बहुत जानते हैं, लेकिन एज ए philosopher उनकी क्या क्या थ्योरीज थी, दार्शनिक भी वो एक बहुत ही महान दार्शनिक के तौर पर उनको जाना जाता है। इसीलिए इनके जीवन के बारे में आज हम बात करेंगे। एंशिएंट मैथमेटिशियन और philosophers की एक बहुत ही लंबी लिस्ट है, क्योंकि ये जो ग्रीक सोसाइटी थी जिसको हम भारत में यूनानी सभ्यता कहते हैं, इसमें बहुत ही बड़े-बड़े philosophers और बहुत ही बड़े-बड़े मैथमेटिशियन एंड साइंटिस्ट हुए हैं। ऑब्जर्वेंट, ऑब्जर्वेंट साइंटिस्ट जिनको बोलते हैं वो हुए हैं। उनमें आप सभी ने सोक्रेटिस का नाम सुना होगा, एरिस्टोटल का, प्लेटो का नाम सुना होगा, जो कि बहुत ही महान philosopher माने जाते हैं। इनकी Biography मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूं। मैथमेटिशियंस में आपने पाइथागोरस का नाम सुना होगा, Thales का सुना होगा, यूक्लिड का सुना होगा, आर्किमिडीज का इनका नाम सुना होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैथमेटिशियन है। बाकी सबका अगर नहीं भी सुना तो ये लोग तो आपने पक्का सुने होंगे, हीरोन का सुना होगा। तो ये जो मैथमेटिशियन है इन सभी की Biography मैं कवर कराऊंगा। पाइथागोरस हो चुका है, यूक्लिड हो चुका है, Thales की आज हम बात करेंगे, एरिस्टोटल, सोक्रेटिस, प्लेटो, ये सब हो चुके हैं ऑलरेडी। तो अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। साथ ही अगर आप आने वाले वीडियोस को देखना चाहते हैं तो Success Plus Academy के चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ आप Telegram चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। ये सर्च करना है आपको, ये लोगो आपको मिल जाएगा और वहाँ पर आप जाके सर्च कर सकते हैं। तो Thales के बारे में बात करेंगे। लगभग सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था और उससे पहले इनके कुछ कोट्स के ऊपर शुरुआत करते हैं। इनकी कुछ कही गई जो फेमस सेइंग हैं उन्हीं से इनसी, इनकी जीवनी की शुरुआत करते हैं, जिनसे आपको पता चलेगा कि किस तरीके के व्यक्तित्व थे। इन्होंने कहा था, कुछ बातें कही थी, जैसे कहा था, a multitude of word is no proof of a prudent mind. एक जो प्रूडेंट माइंड है, एक सुपीरियर माइंड है, उसकी ये पहचान नहीं है कि उसमें बहुत सारे शब्दों का एक वो आता है, बहुत सारे आइडियाज़ आते हैं। बहुत सारे आइडियाज़ आने का कहीं भी ये मतलब नहीं है कि वो एक सुपीरियर व्यक्ति ही होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि आइडियाज़ तो किसी भी तरीके के हो सकते हैं, लेकिन वो आइडियाज़ सच में सोसाइटी के लिए कुछ हेल्पफुल हैं या फिर कुछ भी उनका कुछ फ़ायदेमंद है तो ही तो महत्वपूर्ण है ना। ऐसे तो हज़ारों लाखों हर आदमी के दिमाग में आइडियाज़ आते हैं, लेकिन हर कोई एक इंटेलेक्चुअल पर्सन या प्रूडेंट माइंड थोड़ी माना जाता है, ये बात कही। उसके अलावा इन्होंने कहा hope is the poor man's bread, जो होप है, आशा है, वो गरीब आदमी की रोटी की तरह है। तो वह आदमी जो जिसके पास कुछ भी नहीं है वो आशा से काम चलाता है, वो आशावादी रहता है, वो लगता है कि हाँ एक दिन तो भला होगा ही, एक दिन तो होगा ही। तो ये चीज़ जो है होपफुल के बारे में है। होपफुली रहने के लिए हम भी कहते हैं कि पॉजिटिव रहो। हर कोई कहता है ना कि आप निराशावादी मत रहो, हमेशा आशावादी रहो। तो एक गरीब आदमी की ब्रेड के तौर पर इन्होंने देखा है Thales ने इसको। उसके अलावा पास्ट के बारे में और फ्यूचर के बारे में उन्होंने क्या कहा, past is certain and future is obscure. जो पास्ट है, जो बीत चुका है, वो तो सर्टेन है, वो तो बीत चुका है क्योंकि उसको तो परिवर्तित किया नहीं जा सकता। जो भूतकाल में बीत गया वो तो एकदम फिक्स है, अटल है वो। लेकिन जो फ्यूचर है वो अस्पष्ट है, उसका आप प्रेडिक्शन भी नहीं कर सकते, और अगर आप प्रेडिक्शन करते भी हैं तो वो सही होगा कि गलत, इसकी कोई गारंटी नहीं है, ये इन्होंने कहा। उसके अलावा एक और कोट है इनका, nothing is more active than thought. Thought से कुछ भी ज़्यादा एक्टिव है नहीं। For for its travel over the universe, क्योंकि थॉट्स जो हैं, कहते हैं ना सबसे तेज किस चीज़ की स्पीड होती है, वो होती है विचारों की। जो थॉट्स हैं उससे फास्ट कुछ भी नहीं होता, पूरे ब्रह्मांड में ट्रेवल कर जाते हैं थॉट्स और कुछ मिली सेकंड्स में। और आप अगर एक सेकंड में सोचें, आपको जुपिटर के बारे में सोचना है, आप जुपिटर को अपने माइंड में इमेजिन कर सकते हैं। जो थॉट्स हैं वो इतना फास्ट गए, इतना फास्ट कुछ भी नहीं जा सकता, लाइट भी नहीं जा सकती। ये सब चीज़ें हैं। तो nothing is stronger than necessity, all all must submit it, इनके बारे में इन्होंने ये सब बातें कही हैं। अब इनके जीवन के ऊपर आ जाते हैं। जैसा कि मैंने बताया, इनको thales of miletus कहा जाता है। तो मिलेटस में इनका जन्म हुआ। मिलेटस कहाँ है? ये है। ये ग्रीन कलर का जो आपको मैप दिख रहा है, ये एंशियंट ग्रीक अंपायर हुआ करता था। जो आप एक मैप और देखते हैं अलेक्जेंडर के टाइम, जो अलेक्जेंडर का जो एम्पायर था वो भारत तक टच था, बहुत बड़ा साम्राज्य था अलेक्जेंडर का। वो मैसिडोनिया से निकल के आया राजा, जिसने जो इस यूनानी सभ्यता का राजा बना और यूनान को वो दुनिया भर में विश्व विजेता बना अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर द ग्रेट. वो भारत तक आया था। बैटल ऑफ हाइडस्पीस, भारत के राजा पोरस के साथ झेलम नदी के किनारे उसका युद्ध हुआ था, आपको ध्यान है। लेकिन उससे पहले ये इतना बड़ा साम्राज्य नहीं था। 750 बीसी के आसपास ये साम्राज्य इतना बड़ा हुआ करता था। डेल्फी, थीब्स, एथेंस इनकी राजधानी हुआ करती थी ग्रीस की, स्पार्टा, ये सब नाम आपने सुने होंगे। इसमें से एक था मिलेटस। मिलेटस जो है वो आज के समय टर्की में है। टर्की उस समय एशिया माइनर के नाम से जानी जाती थी। तो एशिया माइनर का ये हिस्सा था मिलेटस। यहाँ पे बहुत सारे बड़े-बड़े मैथमेटिशियन और philosopher हुए हैं। यहाँ पे इनका जन्म हुआ। जैसे एथेंस में जन्म हुआ था किसका? एथेंस में कौन से philosophers रहे थे? यहाँ पे आपको पता है पहले ये रहे थे सोक्रेटिस और सॉरी प्लेटो वगैरह, प्लेटो और अरिस्टोटल वगैरह यहाँ पे रहे थे। अलग अलग मैथमेटिशियन और अलग अलग यहाँ पे लोग हैं, उनका मैंने मैप आपको पिछले वीडियो में दिखाया था। जब मैं इक्लूइड के बारे में बात कर रहा था तब मैंने आपको एक मैप दिखाया था जिसमें हर एक मैथमेटिशियन की अलग अलग जगह दिखा रखी थी। लेकिन इनका जन्म जो है वो लगभग 625 बीसी के आसपास हुआ। आसपास दो पाँच सात साल आगे पीछे हो सकता है क्योंकि एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती। एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन तो इनके वर्क के बारे में भी नहीं मिलती कई बार। इनके बाद के जो मैथमेटिशियन और हिस्टोरियंस हुए हैं उन्होंने इनकी लाइफ के बारे में लिखा है और प्रेडिक्शंस भी किए हैं काफ़ी सारे कि यहाँ पे पैदा हुए होंगे और यहाँ पे रहे, ज़्यादातर जीवन यहाँ पे बिताया। और उनका जो जियोमेट्री पे आज जो हम वर्क देखते हैं वो इनके बाद के जो मैथमेटिशियन थे उन्होंने इनको क्रेडिट दिया है कि इन्होंने उसको बताया था, लेकिन इनका खुद का लिखित जो काम है वो आज भी मिलता नहीं है। तो 625 बीसी के आसपास इनका जन्म हुआ एशिया माइनर में, मिलेटस में, जो आज के समय में टर्की है। उसके बाद इनके जो माँ बाप हैं उनका नाम था एग्जामियस और इनकी माँ का नाम था सेलियोबिलियोनिन, सीलियोबुलिन, ये इनकी माँ का नाम था। इनके जो पेरेंट्स हैं वो माने जाते हैं कि मिलेटस में रहने से पहले वो फ्योनिशियन थे, फ्योनेशिया में रह तक रह, रहा करते थे और कुछ कहते हैं मिलेटस में ही रहे थे और कुछ कहते हैं फिनोसिया में रहे थे, लेकिन दोनों जगह का ही कहा था। लेकिन ज़्यादातर जो एक्सेप्टेड थ्योरी है वो है मिलेटस की, तो मिलेटस आप मान के चलना है, यहाँ पे इनका जन्म हुआ। उसके बाद इनकी फैमिली के बारे में बात करते हैं, माँ बाप के बाद जो आगे वाली फैमिली है उसके बारे में। तो इन्होंने कभी शादी नहीं करी। शादी ना करने का इनके पीछे का एक डर माना जाता है और कहा जाता है कि ये ऐसा नहीं चाहते थे कि इनका जीवन जो है बच्चों को पालने में उसमें ही व्यस्त हो जाए। ये एक ट्रू स्कॉलर थे, अपना पढ़ाई लिखाई और फिलोसॉफी में ही इनका जीवन बीतता था, तो इस चीज़ के लिए वो इस आइडिया में वो ज़्यादा बिलीव करते नहीं थे शादी में और बच्चों को पालने में। लेकिन बाद में जब ढलान की एज I, एक अधेड़ उम्र से आदमी जब पार कर जाता है तब उसको बच्चों की नीड होती है, वैसा ही इनके साथ हुआ। तो उसके बाद इनको इन्होंने अपने एक भतीजे को गोद ले लिया, भतीजा इनका था और जो इनके भाई का लड़का था उनको इन्होंने गोद ले लिया और उसी को पाला और वही इनकी फैमिली रहा। एजुकेशन की बात करें तो इन्होंने ज्योमेट्री और फिलोसॉफी में बहुत अध्ययन किया है और ज़्यादातर जीवन जो है इन्होंने अपना इजिप्ट में बिताया है। एक सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम के बाद मिलेटस को छोड़ के इजिप्ट में चले गए। इजिप्शियन सिविलाइजेशन आप सभी जानते हैं जो नाइल रिवर के किनारे बसा हुआ था, वहाँ पे गए और वहाँ पे अलग अलग जगहों पे घूमे फिरे और वहाँ पे चीज़ों को अध्ययन किया। ज्योमेट्री में भी वहाँ पे इन्होंने अपने काफ़ी सारे सिद्धांत दिए हैं। इनको एक फर्स्ट ग्रीक मैथमेटिशियन माना जाता है। फर्स्ट ग्रीक मैथमेटिशियन क्योंकि पाइथागोरस से भी पहले के मैथमेटिशियन है। पाइथागोरस को भी कई बार एक फर्स्ट मैथमेटिशियन का दर्जा दिया जाता है, लेकिन उनके जो देखिए ये जो लिस्ट मैंने बताई थी ना आपको, पाइथागोरस, पाइथागोरस के गुरु थे एनाक्सीमेंडर। एनाक्सीमेंडर जो थे वो Thales के शिष्य थे, तो इसलिए देखा जाए तो ये तो एक क्या दो पीढ़ी आगे के मैथमेटिशियन हो गए पाइथागोरस, तो अगर Thales के कंपेयर में देखें तो इसीलिए जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं Thales जो हैं उनको पहला मैथमेटिशियन माना जाता है। इनके बाद एक आप जानते हैं कि ग्रीक माइथोलॉजी जो चला करती थी, ग्रीक गॉड्स जिसमें जियूस वगैरह ये सब गॉड होते थे, इसके बारे में मैंने सेपरेटली वीडियो बना रखा है। देखिए ग्रीक माइथोलॉजी कैसे थी, क्या क्या उसके प्रिंसिपल थे, क्या फिलोसॉफी थी, कौन कौन से गॉड्स थे, क्या उनकी मान्यताएं थी, सब मैंने बता रखा है। तो उसमें कुछ मान्यताएं थी जो कि साइंटिफिक थ्योरीज को भी डिस्कस करते थे, क्योंकि माइथोलॉजी में जो चीज़ें दी जाती हैं वो साइंटिफिकली करेक्ट नहीं होती, मैक्सिमम नहीं होती। जैसे ऐसे ऐसे सिद्धांत है कि अर्थ फ्लैट है, अर्थक्वेक क्यों आता है, क्योंकि जीउस जो है वो गुस्सा है इसलिए वो बिजलियां कड़काते हैं, बारिश उनकी वजह से होती है। नेचुरल फिनोमेना को काफ़ी ज़्यादा गॉड के साथ कनेक्ट करके देखा जाता है ना माइथोलॉजी में, तो वही सब चीज़ें होती थी। तो Thales जो थे वो खुद एक धार्मिक व्यक्ति थे, वो ईश्वर में बिलीव करते थे, आत्मा परमात्मा इन सब चीज़ों में बिलीव करते थे, लेकिन उसके बावजूद भी वो इन चीज़ों को बिलीव नहीं करते थे, जैसे कि एक्ट ऑफ गॉड है, जैसे अर्थक्वेक है वो एक्ट ऑफ गॉड है, जो सूरज है वो अंधेरा हो गया है। जैसे हमारे यहाँ पे एक सिस्टम हुआ करता था, जैसे राहु केतु की माइथोलॉजी में, हिंदू माइथोलॉजी में क्या है कि राहु केतु का वजह से वो हो जाता है कि चंद्रमा को निकल जाता है तो उस समय क्या हो जाता है, चंद्र ग्रहण हो जाता है। तो इस तरीके की माइथोलॉजी में वहाँ पे भी कहानियाँ थी इक्लिप्स को लेके, अलग अलग चीज़ों को लेके। तो इन चीज़ों को ये बिल्कुल ही सिरे से खारिज कर देते थे। उनको ये रैशनल व्यू में और एक तरीके से बिल्कुल ऑब्जर्वेंट साइंटिस्ट की तरह देखते थे कि ये चीज़ें नेचुरल जो फिनोमिना हो रहे हैं उसमें एक्ट ऑफ गॉड नहीं है, उसके कुछ नेचुरल प्रोसेस होते हैं, उसकी वजह से ये चीज़ें हो रही हैं। इसीलिए इन्होंने सोलर इक्लिप्स जो था, पहला सोलर इक्लिप्स जो प्रेडिक्ट किया जाता है, माना जाता है कि 28 मई अठारह सौ नहीं पाँच सौ पचासी बीसी को हुआ, उसका प्रेडिक्शन इन्होंने कर दिया था कि इतने सालों बाद एक सोलर इक्लिप्स होगा, यानी सूर्य ग्रहण होगा। तो सूर्य ग्रहण के बारे में इन्होंने प्रेडिक्शन किया और ये सही साबित हुआ। तो इनके पास वो कैलकुलेशंस के जो मेथड्स जो थे, जो इन्होंने सीखे थे, कुछ लोग कहते हैं कि बेबीलोनिया से सीखे थे। बेबीलोनिया के जो एस्ट्रोनॉमर थे वो काफ़ी अग्रीण थे इसमें। बेबीलोनिया यानी आज का इराक जो है उस हिस्से से जाके इन्होंने कुछ कुछ चीज़ें सीखी थी, लेकिन इन्होंने उनके ऊपर एक डीप उस समय के लोगों को समझाने की कोशिश करी कि ये सब चीज़ें साइंटिफिक हैं, भले ही इनके पास इतने इक्विपमेंट्स नहीं थे कि प्रयोगों से समझा सकें, लेकिन इनके पास ऑब्जर्वेशन थी और बहुत ही अच्छे से ये ऑब्जर्वेशन करते थे। जियोमेट्री थी, जियोमेट्री की वजह से एक अच्छा मैथमेटिशियन होने के साथ साथ ये चीज़ों का अच्छे से प्रेडिक्शन करते थे। एनेक्सियामेंडर जो थे वो आगे के मैथमेटिशियन, इनकी Biography हम करेंगे। तो इनके ये क्या है, गुरु हुआ करते थे। और मिलेमिनियस, मिलेशियन स्कूल जो थी, मिलेटस का जो मिलेशियन उसी से बना है, मिलेटस स्कूल ऑफ थॉट जो थी, उसके ये एक तरीके से फाउंडिंग फादर थे, एक नेचुरल philosopher माने जाते हैं। उसके अलावा ग्रीक philosopher तो हैं ही, मैथमेटिशियन हैं, साइंटिस्ट हैं, और उसके अलावा जियोमेट्री, जियोमेट्री और जियोग्राफी दोनों ही विषयों पे इन्होंने अपने अपने सिद्धांतों के बारे में बात करी है। उसके अलावा इनका काम, जैसे कि मैंने कहा कि काम इनका अवेलेबल नहीं है अभी भी, जो चीज़ें हैं वो लॉस्ट वर्क हो गया है इनका, लेकिन फिर भी इनका जो काम है वो इनके बाद के मैथमेटिशियंस और हिस्टोरियंस ने बताया है। तो पाँच सौ पचासी बीसी वाला जो इक्लिप्स है उसको प्रेडिक्ट कर दिया था। 19 साल का जो मेटोनिक साइकिल होता है, जो चंद्रमा 19 साल के बाद एक अपनी एग्जैक्ट उसी स्थिति में आता है, उसका इक्लिप्स जो मतलब धुरी पे घूर्णन और जो उसका रोटेशन है उसका 19 साल का जो इक्लिप्स वाला जो सिस्टम है, मेटोनिक साइकिल की जिसमें बात होती थी ancient Greek mythology, Greek system में, एस्ट्रोनॉमी में, उसका पहले से थी, वो अवेलेबल थी, उसके बारे में बात होती थी, लेकिन सोलर इक्लिप्स को कोई प्रेडिक्ट नहीं कर पाता था इनसे पहले। सोलर इक्लिप्स का प्रेडिक्शन का जो क्रेडिट है वो इनको जाता है कि ये सबसे पुराने व्यक्ति थे, सबसे प्राचीन मैथमेटिशियन और जो एस्ट्रोनॉमर थे जिन्होंने इसके बारे में बात की कि ये किस तरीके से सोलर इक्लिप्स होगा और 585 वाला जो है उसके बारे में इन्होंने बात कर ली। ये जो इक्लिप्स हुआ इसके बारे में कहा मैंने, जैसे बेबीलोनियन सैरोन जो एक इनकी टाइम पीरियड यूनिट होती है उसके हिसाब से इन्हें 18 साल 10 महीने दिन और 8 घंटे के हिसाब से इन्होंने प्रेडिक्ट कर दिया था कि ये सोलर इक्लिप्स इस तरीके से होगा। नियोबोरेस एक बीसवीं शती के साइंटिस्ट हैं, मैथमेटिशियन, उन्होंने कहा कि ये इन्होंने प्रेडिक्ट किया था और कुछ लोग इसका इन्वेंशन को हेले का इन्वेंशन कहते हैं कि हेले ने इस चीज़ के बारे में बात करी थी। तो वो एक डिबेट रहती है जब पुराने किसी मैथमेटिशियन या philosopher की बात करेंगे तो कई बार आपस में कुछ चीज़ें, कुछ वर्क जो है वो मिक्सअप हो जाता है, तो कोई उसका क्रेडिट किसी दूसरे को देता है, कोई उसको दूसरे को क्रेडिट देता है, ये सब चीज़ें होती हैं। बात इंपॉर्टेंट है ज्योमेट्री की। सबसे ज़्यादा जो Thales को जाना जाता है वो best known for his innovation in the field of geometry. Geometry यानी ज्यामिति के अंदर जो इन्होंने अपने सिद्धांत दिए वो सबसे ज़्यादा लोगों के पास पहुंचे हैं, जानते हैं, क्योंकि आज की एलिमेंट्री मैथ्स में भी उनको हम पढ़ते हैं। तो इसके ऊपर इन्होंने प्रैक्टिकल मैथमेटिक्स के ऊपर बात करी, ज्योमेट्री के चीज़ों को समझने की कोशिश, सिद्धांत दिए बहुत सारे, जिसमें ट्राइंगल हैं, सिमिलर ट्राइंगल हैं, उसको समझाया। मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें बताऊंगा क्या क्या चीज़ें इन्होंने बताई हैं। इन्होंने एक तो जो थ्योरम दी थी उसके पहले इन्होंने, आप जानते हैं इजिप्ट के जो पिरामिड हैं बहुत मशहूर हैं। इजिप्शियन सिविलाइजेशन के बारे में, इजिप्शियन जो माइथोलॉजी है उसके बारे में मैंने सेपरेटली वीडियो बना रखा है, उसमें मैंने कुछ कुछ बातें बताई हैं इन पिरामिड्स के बारे में, तो वो आप जान के जान सकते हैं। और पिरामिड्स जो हैं इजिप्ट के वो world of wonder of world में भी आते हैं, सेवन वंडर ऑफ वर्ल्ड में भी कई बार इनको शामिल किया जाता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इनकी जो हाइट है उसको इन्होंने निकाल दिया। अब उस समय कोई इंची टेप तो लेके बैठे नहीं थे ये कि ज़मीन पे लेके और बैठे कि जाओ भाई ये 200 मीटर ऊंचा पिरामिड है इसको नाप दिया, ऐसा नहीं किया। किससे नापा? हाइट एंड डिस्टेंस के जो फॉर्मूले हैं उनसे। हाइट एंड डिस्टेंस के फॉर्मूले आप सभी ने टेंथ क्लास में पढ़े होंगे। हाइट एंड डिस्टेंस से आपको पता है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के माध्यम से हम किसी भी चीज़ की हाइट निकाल सकते हैं, उसकी परछाई की लेंथ से या फिर उसकी जो सीधी ऊंचाई है, जो तिर्यक ऊंचाई है, तिरछी ऊंचाई है, उससे निकाल सकते हैं। क्योंकि अपने को पता है ये क्या होता है, हाइपोटेनियस, ये है बेस और ये है आपका परपेंडिकुलर। तो परपेंडिकुलर, हाइपोटेनियस और बेस के सिद्धांतों से हम परछाई के साथ साथ उसके जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का इस्तेमाल करके हम उनकी हाइट निकाल सकते हैं। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की इन्होंने मदद नहीं ली, ली लेकिन साथ ही साथ इन्होंने उनकी परछाई से उनकी शेडो की जो रेशियो है उसके आधार पर इनको निकाल दिया। कैसे निकाला? एक पाँच फीट का व्यक्ति है, और पाँच फीट का व्यक्ति है, मान लो उसकी दस बजे कितनी परछाई बनती है, फॉर एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूँ, मान लो चार मीटर की परछाई बन रही है, तो एक पाँच सौ मीटर का कोई ऑब्जेक्ट होगा तो उसकी परछाई कितनी बनेगी, चार सौ मीटर की। यही तो होगा ना, क्योंकि ये पाँच का रेशियो चार होता है तो यहाँ भी पाँच का रेशियो चार होगा। अपनी खुद की शेडो के आधार पे इन्होंने इन पिरामिड्स की हाइट को निकाल दिया। सोचो, तो ये जो है उस समय का जो ऑब्जर्वेशन था, इनका ऑब्जर्वेशन के आधार पे ज्योमेट्री को इन्होंने समझने की कोशिश करी और उनकी चीज़ों की जो भी जो भी आपके शेप्स होती हैं उनकी हाइट, डिस्टेंस, ये सब निकालने की इन्होंने चीज़ें समझाई। तो ये सब चीज़ें करी। उसके अलावा ज्योमेट्री में इन्होंने और भी बहुत सारे सिद्धांत दिए हैं, जैसे circle is bisect by any diameter. कोई भी डायमीटर है वो किसी भी सर्कल को दो भागों में बांटता है। डायमीटर क्या होता है? व्यास, यानी कि भी सर्कल के बीचों बीच जाने वाली रेखा को ही क्या कहते हैं हम, डायमीटर कहते हैं। और इन्फिनिटी डायमीटर हो सकते हैं, किधर से भी आप इसको आधा कर दो वही इसका डायमीटर बन जाएगा। ये बात इन्होंने बताई। The base angle of a isosceles triangle are equal. Isosceles triangle क्या होते हैं? आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसमें दो साइड जो हैं वो इक्वल होती हैं, ये साइड और ये साइड इक्वल है, तीसरी इक्वल नहीं है। तो इसके ऊपर हम इन्होंने क्या कहा कि इनके सामने की जो एंगल हैं वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। ये अगर मान लो पचास डिग्री का है तो ये भी पचास डिग्री का ही होगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल यानी समद्विबाहु त्रिभुज हिंदी में बोलें तो। उसके अलावा the angle between two intersecting lines are equal, जिनको हम शीर्षाभिमुख कोण बोलते हैं, अपोजिट एंगल बोलते हैं। जो दो लाइन इंटरसेक्ट करती हैं तो इनके अपोजिट एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, इनको अपोजिट एंगल बोलते हैं, ये इक्वल होते हैं। उसके अलावा two triangles are congruent if they have two angles and one side are equal. अब ये बात आप जानते हैं, कॉन्ग्रुएंसी आपने पढ़ी है। कॉन्ग्रुएंसी में दो ट्रायंगल्स को आपको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है, यानी एक जैसा, एक दूसरे के बराबर प्रूव करना है। एक होता है सिमिलर सिमिलरिटी, एक होती है कॉन्ग्रुएंसी। कॉन्ग्रुएंसी में मतलब कोई आकृति एक दूसरे को कंप्लीटली ढक ले, जैसे आपके दोनों हाथ, एक हाथ के पीछे अगर दूसरा हाथ छिपाओगे उनको हथेलियों को मिला के, तो आपके दोनों हाथ क्या होंगे, एक दूसरे को कवर कर लेंगे, मतलब वो क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, वो एक दूसरे के एकदम बराबर है। तो इसके लिए कुछ सिद्धांत हैं, आप जानते हैं, S S rule, S S S rule, ये पढ़े होंगे आपने, ए ए रूल, ये सब पढ़े हैं। तो इसके इन्होंने क्या कहा कि अगर किसी दो ट्रायंगल के दो एंगल और एक साइड बराबर है, यानी ये दो एंगल मान लो बराबर हैं और इनके बीच की साइड जो है वो बराबर है, तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। ये इन्होंने सिद्धांत दिए कॉन्ग्रुएंसी के ऊपर। The angle of a semi circle is right angle, इसको तो Thales थ्योरम में ही हम अभी डिस्कस करेंगे क्या है ये, ये बातें इन्होंने बताई। Thales थ्योरम क्या कहती है? Thales थ्योरम जो है, जिसको हम एलिमेंट्री मैथ में अभी भी पढ़ते हैं, ये कहती है कि कोई भी सर्कल जो है उस सर्कल के अगर हम डायमीटर के ऊपर एक ट्रायंगल बना दें, डायमीटर के ऊपर ट्रायंगल कैसे बनेगा? डायमीटर के ट्रायंगल बनेगा जब हम उसको एक दो, ये तो एक साइड बन गई, डायमीटर को अगर हमने बेस मान लिया और आगे इन दोनों को एक और पॉइंट पे मिला दिया जो कि उसकी सरकमफेरेंस पे है, तो मतलब if A B C are distinct point of a circle where A C is the diameter then angle B is 90 degree. की बात बेसिकली ये होता है कि केंद्र से जो केंद्र है, ये केंद्र होता है ना, सर सेंटर होता है, केंद्र से जाने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं, डायमीटर। डायमीटर के ऊपर जो ट्रायंगल बनता है, इस ट्रायंगल का एक एंगल क्या होता है, 90 डिग्री होता है, यानी 90 राइट एंगल होता है। ये इन्होंने कही थी बात, इसको Thales थ्योरम कहा जाता है। और इससे रिलेटेड एक इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है जो माइथोलॉजिकल ट्रूथ थी, आप मान सकते हैं उसको, वो कहा है कि Thales को ये जो थ्योरम का ज्ञान हुआ वो कैसे हुआ। ये ज्ञान उनको तब हुआ जब इन्होंने एक बैल की सेक्रीफाइस दिया था, एक बैल का बलिदान दिया था भगवान के सामने, जो ग्रीक गॉड्स हैं उनके सामने जब इन्होंने एक ऑक्स को, एक बैल की बलि दी, तब जाके इनको ये जो Thales थ्योरम है इसका ज्ञान हुआ, तब जाके इनको ज्योमेट्री के इस इंपॉर्टेंट जो थ्योरम है उसके बारे में पता चला। ये तो आप मान नहीं सकते, लेकिन इससे रिलेटेड ये एक कहानी है। बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ये ज्योमेट्री में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। टेंथ क्लास में मैंने, मेरे को याद है कि ये पढ़ी थी हमने। और ये थ्योरम क्या कहती है, if a line is drawn parallel to one side of a triangle intersecting the other two side at the distinct points, then the other two sides are divided by divided in the same ratio. मतलब ये है कि एक ट्रायंगल है X Y Z, X Y Z में एक साइड यानी एक्स वाई मान लीजिए, इस एक्स वाई साइड के पैरेलल हमने एक लाइन खींच दी पी क्यू, और पी क्यू जो है वो अदर दो साइड को कहीं पे काटती है, तो पी और क्यू पॉइंट पे काटती है ना, पी और क्यू पॉइंट पे काटती है, और ये दोनों पैरेलल भी हैं। इस कंडीशन में जब P Q parallel to X Y है तो इस केस में क्या होगा कि जो अन्य दो साइड्स हैं एक्स वाई और एक्स जेड, ये वाली साइड और ये वाली साइड जो है, इनको ये पी क्यू लाइन जो है वो समान अनुपात में बांटती है। समान अनुपात में यानी X P upon P Y equal to क्या होगा, X Q upon Q Z. ये जो थ्योरम दे रखी थी इन्होंने, जिसको हिंदी में बोला जाता है आधारभूत अनुपातिक प्रमेय, ये जो थ्योरम है बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम बोलते हैं इसको, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। ये आपने टेंथ क्लास में बहुत पढ़ी होगी क्योंकि इससे रिलेटेड इसके एप्लीकेशंस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं ज्योमेट्री में, तो ये इन्होंने दी थी, Thales की ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है ये। उसके बाद बात करते हैं इनकी फिलोसॉफी पे। मैथमेटिक्स में इनका कंट्रीब्यूशन आपको कईयों को याद होगा, पहले से ध्यान ही होगा, और जिन्होंने काफ़ी लंबे समय से छोड़ दी मैथ को उनको भी याद आ गया होगा। अब फिलोसॉफी के ऊपर बात यह आती है कि इनका दर्शन शास्त्र क्या कहता है। पहले ग्रीक गॉड्स और ग्रीक माइथोलॉजी जो हुआ करती थी वो चीज़ों को हर एंगल को एक्सप्लेन करने के लिए माइथोलॉजी का सहारा लेते थे। कोई भी नेचुरल फिनोमेना हो रहा है, जैसे ए, कोई भी फिनोमेना हो रहा है, जैसे कि आप फॉर एग्जांपल मान लीजिए बिजलियां कड़क रही हैं, अर्थक्वेक हो रहा है, इन सभी चीज़ों को वो एक्ट ऑफ गॉड के तौर पे प्रेजेंट किया करते थे कि ये तो एक्शन ऑफ गॉड्स है, जो ईश्वर जो चाहते हैं वही हो रहा है। अगर आप गरम, गलत कर्म करते हो तो जीउस नाराज हो जाएंगे और जीउस आप पे बिजलियों का कहर बरसाएंगे, और ये सब चीज़ें हुआ करती थी। तो जीउस जो इनके सबसे इंपॉर्टेंट देवता हैं, जीउस को अगर आप हिंदू गॉड देवताओं के साथ कंपेयर करें तो वो लाइक इंद्र हैं।
वहाँ पे। उसी तरीके से आप रोमन गॉड्स के साथ कंपेयर करें तो वो जुपिटर है। मैंने तीनों के बारे में, रिलीजन के बारे में वीडियो बना रखे हैं, उनके कंपैरिजन भी बता रखे हैं, आप जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। तो जियोस जब नाराज होते हैं, गुस्सा होते हैं, तो वो बिजलियां कड़काते हैं, अर्थक्वेक करते हैं, ये मान्यताएं हुआ करती थी। लेकिन इन मान्यताओं के ऊपर बिलीव नहीं किया Thales ने और उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेटरी के थ्रू, अपना ऑब्जर्वेशन के थ्रू साइंस को रैशनल व्यू में समझने की कोशिश करी और लॉजिकल तरीके से चीज़ों को एक्सप्लेन करने का तरीका बताया। हालांकि इनके जो सिद्धांत है वो भी पूरी तरीके से सही नहीं है, लेकिन उन्होंने चीज़ों को एक्शन ऑफ गॉड तो नहीं बोला, इन्होंने कम से कम साइंस का सहारा तो लिया, अपनी ऑब्जर्वेशन का तो सहारा लिया, जो इनकी परिकल्पनाएं थी उसको लेकर, जो हाइपोथेसिस थे उनके सहारे तो चीज़ों को एक्सप्लेन किया। जैसे Thales ने कहा कि जो धरती में जो अर्थक्वेक आते हैं, जो भूकंप आते हैं, उसका कारण ये है कि जो लैंड मासेज हैं, जो बड़ी बड़ी ये जो धरती के अलग अलग आपको कॉन्टिनेंट दिखते हैं ना, ये एक्चुअल में समुद्र के ऊपर तैर रहे हैं, ये इन्होंने कहा। और समुद्र के ऊपर तैर रहे हैं और जब समुद्र की लहरें बहुत ज़्यादा वायलेंट हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा तीव्र लहरें होती हैं, तो ये धरती के उन लैंड मासेस को हिला देती हैं, जिसकी वजह से अर्थक्वेक आता है। हालांकि ये थ्योरी सही नहीं है, लेकिन इन्होंने इसको अपना लॉजिकल वे में समझाने की कोशिश करी, कम से कम ये नहीं कहा कि गॉड ने इसको हिलाया है। उसके बाद नाइल रिवर के आसपास रहे थे, जैसे कि मैंने कहा इजिप्ट के पास रहे थे, और इजिप्ट में से बहती है नाइल रिवर। इजिप्शियन माइथो, जो इजिप्शियन पूरा सिविलाइजेशन है वो पूरा इसी के किनारे बसा हुआ था, नाइल रिवर के किनारे। तो इजिप्शियन जो सिविलाइजेशन है उसको पूरा का पूरा वो जो सिविलाइजेशन है वो उसका हार्वेस्टिंग का जो काम था वो नाइल रिवर से होता था, और नाइल रिवर सबसे महत्वपूर्ण थी, बहुत इंपॉर्टेंट रिवर थी, आज भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन उस पूरे सिविलाइजेशन को एक तरीके से फलने फूलने में नाइल रिवर ने बहुत मदद करी और लंबा सिविलाइजेशन रहा वो। उसको न्यूट्रिशेंट करने के लिए एक बात होती थी कि नाइल रिवर में हर साल एक बाढ़ जैसी हालत होती थी और खूब नदी में उफान आता था, राइज आता था। उस राइज की वजह से लोगों को पानी की जो कमी थी वो पूरी हो जाती थी और लोगों की खेतीबाड़ी बहुत अच्छी हो जाया करती थी। खेतीबाड़ी अच्छी हो जाया करती थी, लोग इससे खुश थे, देवताओं को बहुत ज़्यादा मानते थे। वो कहते थे कि भगवान जो हैं वो हमसे खुश होकर हमारे भरण पोषण के लिए क्या करते हैं, इस नाइल रिवर को एक तरीके से जो गॉड हम्पी हैं, हम्पी जो गॉड हैं उन्हीं की वजह से इसमें फ्लड आता है और जिसकी वजह से हमारा जो सिविलाइजेशन है वो टिका हुआ है। ये लोगों की मान्यताएं थी, लेकिन इन्होंने इस चीज़ को भी माना नहीं और उन्होंने कहा कि नाइल रिवर जो का जो फ्लड है वो नेचुरल रीजंस की वजह से आता है, गॉड की वजह से नहीं आता। अब इन्होंने वो नेचुरल रीजंस क्या दिए, वो वर्क तो इनका लॉस्ट हो गया है, लेकिन उन्होंने उसको रैशनल तरीके से समझाने की कोशिश करी, ये बात तय है, और इन्होंने साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन के थ्रू उनको समझाने की कोशिश करी। उसके अलावा इनका जो first water is as a first principle मानने वाली बात है, देखिए हम इंडियन एक फिलोसॉफी है जिसमें पंच तत्व की एक धारणा होती है। पंच तत्व क्या होते हैं? पंच तत्व में आपको मानते हैं धरती, आकाश, वायु, आग और पानी। ये पंच तत्व हैं। जब भी किसी की डेथ हो जाती है कहते हैं ना पंच तत्वों में विलीन हो गया। पंच तत्व यानी धरती पे बना हुआ हर एक जो मटेरियल है वो पंच तत्व से बना है। ये हमारे यहाँ की फिलोसॉफी है।
उससे पहले जो फिलोसॉफी एक Thales ने दी थी, Thales की फिलोसॉफी कहती है कि कोई भी चीज़ जो बनी हुई है इस धरती पे, कोई भी मैटर जो बना हुआ है, उसके अंदर जो मटेरियल है वो उसका एसेंशियल पार्ट जो है, प्रिंसिपल जो ऑब्जेक्ट, जो फॉर्म है उसका मटेरियल है वो वाटर है। वाटर हर एक चीज़ में है। उसके बाद एरिस्टोटल आए और एरिस्टोटल एक बहुत ही महान philosopher माने जाते हैं। उनकी जो मेटाफिजिक्स है उसमें उन्होंने कहा कि चार क्लासिकल एलिमेंट्स हैं, सिर्फ वाटर नहीं है। वाटर के अलावा चार मटेरियल कौन-कौन से बताए, अर्थ, एयर, फायर और वाटर। ये चार बताए इन्होंने। हमारे वाले में एक और जोड़ लो, आकाश हो जाएगा उसमें। तो ये फोर क्लासिकल मेथड एलिमेंट्स की बात जो है वो एरिस्टोटल ने करी थी। अरस्तु जिनको हम कहते हैं हिंदी में, इनकी मैंने फिलोसॉफी बहुत डिटेल में बता रखी है, आप जाके देख सकते हैं इनकी Biography में। तो अरिस्टोटल जो हैं वो इसी, इन्हीं के आइडिया से प्रभावित थे। ऐसा माना जाता है कि अरिस्टोटल ने जब इनकी फिलोसॉफी को पढ़ा, Thales के बारे में जाना, तो उन्होंने वाटर के ऊपर देखा, फिर इन्होंने उसको थोड़ा सा इम्प्रोवाइज़ करके चार एलिमेंट्स के ऊपर बात करनी शुरू कर दी। और हमारे यहाँ पे पांचवें तत्व की बात होती है, पंच तत्व की बात होती है। डिविनिटी में बिलीव करते थे कि नहीं, क्योंकि अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं कि माइथोलॉजिकल जो कहानियाँ थी उनको ये दरकिनार करके रैशनल एंगल अपनाते थे और चीज़ों को ऑब्जर्वेशन के आधार पे बताते थे कि क्या हो रहा है नेचुरल फिनोमेना। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये धार्मिक नहीं थे, अधार्मिक थे, ऐसा नहीं था। डिविनिटी में बिलीव करते थे। एरिस्टोटल का ऐसा मानना है कि Thales की जो थॉट्स थे वो सोल में बिलीव करते थे। सोल में वो सिर्फ जो लिविंग ऑब्जेक्ट्स हैं उन्हीं के अंदर सोल को नहीं मानते थे, वो आत्मा का मानते थे कि आत्मा का निवास तो हर एक मटेरियल में है, हर एक चीज़ में, कण कण में भगवान वाली जो फिलोसॉफी हमारे यहाँ पे है वैसी फिलोसॉफी Thales की भी थी। कण कण में भगवान है। जैसे कि जो चुंबक एक लोहे को खींचती है, जो अट्रैक्शन है उसके बीच में, वो भी इन्होंने कहा कि ये भी जो है वो सोल की वजह से हो रहा है। इन्होंने कुछ उसके ऊपर फिलोसॉफिकल एंगल इनको इंक्लूड किया था। उन्होंने कहा कि देखिए, जैसे एरिस्टोटल ने क्या कहा था कि सोल जो है वो प्रिंसिपल है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है किसी भी लाइफ के लिए। जो बॉडी है, जो मटेरियल है और जो भी आपके अंदर एनर्जी है, उसको पावर देने के लिए उसको क्या करना है क्या नहीं करना है, उसके पीछे का जो ड्राइविंग, ड्राइवन जो फोर्स है, ड्राइविंग फोर्स जो है जिसको बोल सकते हैं हम, वो सोल है। आत्मा ही आपको हर चीज़ को करने के लिए मोटिवेट करती है, एक्शंस को परफॉर्म करने के लिए आपको एक तरीके से वो करती है, आपको एनिमेशन देती है, आपको पीछे से धक्का पुश देती है। जब आदमी की डेथ हो जाती है, उस आत्मा का शरीर से निवास निकल जाते हैं, वो निष्कासित हो जाती है, उसके बाद आपका शरीर कोई एक्शन नहीं कर सकता, वो चीज़ है। उसी तरीके से Thales जो है वो ऐसा मानते थे कि मटेरियल में भी ऑब्जेक्ट वो है, मटेरियल में जो एनर्जी है उसको आत्मा की तरह देखा गया कि एनर्जी है कुछ भी, किसी भी चीज़ को करने, कोई भी मशीनरी चलती है, मान लीजिए वो किसी भी पावर से चलती है, तो उसके लिए वो पावर जो है, वो जो एनर्जी है, वो उसके लिए सोल की तरह काम करती है। तो ये सब चीज़ें इन्होंने फिलोसॉफिकल एंगल से कहा कि things were alive they must have soul. जो भी थिंग्स जो जिंदा हैं उसमें तो सोल है ही है, और जो दूसरे जो मटेरियल हैं उनमें ऑब्जेक्ट्स हैं जिसमें एनर्जी होती है कुछ ना कुछ करने की, और उसमें उस तरीके की सोल होते हैं, वो उनके लिए सोल का काम करती है। ये चीज़ें डिविनिटी में बिलीव करते थे। उसके अलावा अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल और दूसरे जो राइटर्स हैं उनके हिसाब से Thales का मानना था कि सभी थिंग्स जो हैं वो फुल ऑफ गॉड हैं। क्या कहा? कण कण में भगवान है, तो हर एक चीज़ के अंदर ईश्वर का वास है। और ये माना जाता था कि जो भी नेचुरल एक्शंस हैं, जैसे कि और लोग मानते थे कि वो ए, मतलब एक्ट ऑफ गॉड हैं, डिविनिटी के द्वारा होते हैं, लेकिन Thales का इनके इस एंगल से वो बिलीव नहीं करते थे हालांकि, लेकिन बाकी चीज़ें जो थी डिविनिटी में वो बहुत बिलीव करते थे। उसके अलावा Thales जो हैं वो जो माइंड का जो यूनिवर्सल सब्सटेंस है उसमें भी बिलीव करते थे, उसको, उसके ऊपर भी वो उसको ढूंढने की कोशिश करते थे। उसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट जो आगे के हिस्टोरियन हुए हैं हेनरी फील्डिंग, 1775 में इन्होंने कहा कि जो, जो एंगल था Thales का ईश्वर को देखने का और डिविनिटी को देखने का, वो ये था that God was the oldest of all beings. जो ईश्वर हैं वो तो सबसे प्राचीन हैं और वो सब के अंदर हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी, पिता से पुत्र में, पुत्र से उसके पुत्र में वो जाती हैं चीज़ें, मतलब माँ से बेटी, बेटा सब में जाती हैं, तो वो चीज़ आप हटा नहीं सकते। जैसे आप बोलते हैं ना जीनोम है एक, जीन से चीज़ें आगे ट्रांस पीढ़ी दर पीढ़ी वंशानुगत होती हैं, वैसे ही ईश्वर जो हैं जो हर चीज़ में हैं वो आगे जाते हैं और उनको आप हटा भी नहीं सकते, जनरेशन से आगे जाते हैं। और ये जो सबसे ब्यूटीफुल चीज़ है कि ये सब जो चीज़ें हैं वो ईश्वर के द्वारा बनाई गई हैं और वो जो है वो एक नेचुरल लॉ है एक तरीके का, इस तरीके की बिलीफ में वो मानते थे, ऐसा हेनरी फील्डिंग का मानना है। उसके बाद 78 की एज में जब फिफ्टी एट्थ ओलंपियाड गेम्स हो रहे थे, अब आप कहेंगे ओलंपियाड गेम्स, जो ओलंपियाड एंशिएंट ओलंपियाड गेम्स हो रहे थे, ओलंपिक गेम्स के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था, तब मैंने बताया था कि आज के जो ओलंपिक गेम्स होते हैं इनको बोलते हैं मॉडर्न ओलंपिक गेम्स। पुराने वाले जो ओलंपिक गेम्स होते थे जो ग्रीक में हुआ करते थे, ओलंपियाड शहर में होते थे, उसी की तर्ज पे आज के मॉडर्न ओलंपिक गेम्स शुरू हुए हैं। और ये पुराने अट्ठानवे जो ओलंपियाड गेम्स हुआ करते थे उस समय इनकी डेथ हुई थी। ये ओलंपियाड गेम हुए थे चार सौ अट्ठावन से चार सौ, पाँच सौ अड़तालीस से पैंतालीस के बीच में कहीं हुए थे, उस समय इनकी डेथ हुई थी। एक स्ट्रोक की वजह से, हीट स्ट्रोक की वजह से इनकी डेथ हो गई थी जब ये गेम देख रहे थे उसी समय। तो ये इनका जीवन था, इनका कंट्रीब्यूशन था। होपफुली आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक, शेयर और आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब आप कर दीजिए। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next lecture.